गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 29 अगस्त है तो DNA daily news paper analysis में हम लोग देखेंगे दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण और जनसत्ता में प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू के साथ साथ निबंध के कौन से टॉपिक शामिल किए गए, जो आप यूपीएससी तथा उसके साथ bpsc, यूपीपीसीएस, एमपीपीसीएस, आरएएस जैसे पीसीएस दे रहे हैं तो उसमें करंट के पार्ट को हम लोग इसमें आज कवर करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज का डिस्कशन टॉपिक क्या है। तो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिकों को शामिल किया गया जिसमें हम लोग बात बात करें देश में बनेगी 12 इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी। तो यह स्मार्ट सिटी क्या होगी, 12 इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी, इस पर हम चर्चा करेंगे पीटी और मेंस एस्पेक्ट से संबंध से। फिर प्लग एंड प्ले और वॉक वॉक टू वर्क सुविधा वाले होंगे ये औद्योगिक शहर। तो यह क्या है सुविधा, ये कॉन्सेप्ट क्या है, जिस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, यूपीआई रुपये को सही मायने में वैश्विक बनाने का प्रयास जारी है। तो हम लगातार इस पर यूपीआई और रुपये के संदर्भ में हम बात कर रहे थे कि वित्तीय समावेशन जैसे भारत में हुआ वैसे हमारे पड़ोसी मुल्क और अन्य राष्ट्रों में भी जैसे डॉलर एक महत्वपूर्ण व्यापार व्यापार लेन देन का, का मुद्रा है, लेन देन का, वैसे ही रुपये को बनाया जाए, रुपये के कॉन्सेप्ट को यूपीआई को बनाया जाए। तो इसी में हम बात करेंगे भारत में डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है, डीपीआई, रुपये क्या है, सागर योजना क्या है, यूपीआई क्या है। यह महत्वपूर्ण हम पीटी एस्पेक्ट, मेंस एस्पेक्ट देखेंगे। कुछ पीटी के प्रश्न जो यूपीएससी में पूछे गए वहां से हम चीज़ों को कवर करेंगे और मेंस का आंसर राइटिंग इसके एक टॉपिक को देखेंगे। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, राष्ट्रीयकरण के बाद बैंकिंग प्रणाली से दूर रहे हैं गरीब, ये प्रधानमंत्री के द्वारा बातें की जा रही है। तो राष्ट्रीयकरण, बैंकों का राष्ट्रीयकरण क्या था, वर्तमान स्थिति क्या है, उस पर हम बात करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक, गरीबों को आर्थिक मुख्यधारा में ला लाई है जन धन योजना, जिस पर मैंने कल भी बात किया था और आज भी कुछ आंकड़े आप लोगों को दूंगा जिसके आधार पर आप पीटी के महत्वपूर्ण पक्षों को, मेंस के महत्वपूर्ण पक्षों को मजबूत कर सकते हैं। चलिए आगे हम बात करेंगे, गोवा में पहले पाकिस्तानी ईसाई को नागरिकता दी गई है। तो यह पीटी फैक्ट है, तो इसे अच्छे से आप लोगों को कवर करना है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर देखेंगे, जलवायु परिवर्तन के कारण कई विश्व धरोहर संकट में है। तो यह संकट के कारण क्या है उस पर हम पहले चर्चा कर लेंगे। नेक्स्ट टॉपिक पर आएंगे, यूनेस्को को विश्व धरोहर, यूनेस्को का विश्व धरोहर सूची क्या है, भारत में विश्व धरोहर की सूची क्या है, वर्तमान में इसकी स्थिति क्या है, नए सूची कौन शामिल हुए हैं, सभी हम पक्ष को पीटी एस्पेक्ट के नज़र से देखेंगे। फिर नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, पहली बार महिला ये होगी ईरानी सरकार की सार्वजनिक चेहरा। तो इस तरीके के कौन से बदलाव के दौर से गुजर रहा है ईरान, तो हम इस पर चर्चा करेंगे और आगे बात करेंगे इसके संदर्भ में। फिर वायु प्रदूषण को कम करने से एक वर्ष बढ़ा भारतीयों का जीवन, तो इसके कुछ डाटा फैक्ट कल भी मैंने चर्चा किया था, आज उसके कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट को देखेंगे। नेक्स्ट है चौदह चार प्रतिशत की दर से बढ़ रहे हैं छात्र आत्महत्या के मामले। तो आत्महत्या क्यों की जा हो रही है, मामला क्यों बढ़ रहा है, क्या कारण है, इन सभी मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। पेरिस पैरा ओलंपिक आज शुरुआत होगी तो उसके आज पीटी एस्पेक्ट देख लेंगे। आज के संपादकीय में वृद्धि दर और अर्थव्यवस्था का सच क्या है, इसके संदर्भ के अंतर संबंधों को समझने का प्रयास करेंगे। तो अंतिम तक बने रहिएगा, चीज़ों को हम प्रयास कर रहे हैं जल्द से जल्द चीज़ों को समाप्त करने का। चलिए, हमारा पहले पुराना का लोगो आपको यह युक्ति है इसका मिलता होगा, अब ये नए लोगों के साथ आप लोग को उपलब्ध होगा। जहाँ जहाँ यह लोगो आप लोग को दिख रहा होगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इस बार कोड को गूगल स्कैनर से स्कैन करके हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट सेक्शन बॉक्स में आपको क्या दिया रहता है, लिंक दिया रहता है, उसी से आपको हमारा ऐप डाउनलोड होगा। आप विजिट कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल पर, जहां पर डेली एमसीक्यू कराए जाते हैं। सुबह आपको दस ए एम में और रात को आठ पी एम में। तो यह निर्धारित क्वेश्चन टॉपिक के आधार पर आपको क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, जिसका शेड्यूल बना हुआ है, तो आप उसमें शामिल हो जाइए। हमारा विजिट कर सकते हैं website W W dot Yukti I S dot in पर। साथ ही साथ अगर सब्सक्राइब हो जा रहा है तो बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए कुछ चीज़ें हैं, जब आपको पीडीएफ प्राप्त होगा तो इस आइकॉन को दबाकर हमारे विभिन्न प्लेटफॉर्म से आप जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम से, यूट्यूब को, व्हाट्सएप चैनल से, इंस्टाग्राम से, फेसबुक से। और लाइक से सब्सक्राइब तो एकदम नहीं रुकना चाहिए। अब नए प्लेटफॉर्म के साथ हम लोग आ रहे हैं तो क्या करना है, हम लोग जो हम लोग टारगेट दिए हुए हैं, अभी तक मैंने जितने साल से यूट्यूब पर अभी वीडियो डाला है उसमें मेरी एक ख़ास उपलब्धि यह है कि हंड्रेड परसेंट हमने आप लोगों को आपको सर्टिफिकेशन दिया है। कहने का मतलब जो हम सर्टिफाइड आप लोगों को कर पा रहे हैं, यह मेरी उपलब्धि है। मैं लगातार नहीं हूँ, फिर भी अगर ये उपलब्धि है तो मैं इसे लगातार करने और भी बेहतर सुविधाएं आप लोगों को देने का प्रयास रहेगी। हमारी टीम के द्वारा और भी बेहतर प्रयास करने की रहेगी। जल्द ही एक दो दिन का और समय दीजिए हमें, तो हम नए रूप में सभी लोग आ जाएंगे। तो जल्द ही हम इन सब चीज़ों को बदलाव के दौर से गुजार रहे हैं। तो चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो देखिए ये आप लोगों के लिए नया सेगमेंट चलाया गया, इसे ज़रूर देखिएगा आप लोग। नई करें जो कुछ कुछ टॉपिक जो महत्वपूर्ण है जो न्यूज़ में बने रहते हैं, तो हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम आप लोग को उपलब्ध कराया गया है। जो भी प्लेटफॉर्म हमारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म सब जगह उपलब्ध कराया जाता है, तो इसका लाभ आप लोग ज़रूर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में आगे। आगे जब बात करते हैं न्यूज़ पर आते हैं, देखते हैं देश में बनेगी बारह इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी। तो ये स्मार्ट सिटी के संदर्भ में पहले न्यूज़ को देख लें, उसके बाद कुछ बातें करेंगे। देखिए परियोजना सबसे पहले याद रखिए उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान, पंजाब, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, केरल, हरियाणा जिले में शामिल है। तो हरियाणा राज्यों के हरियाणा जिले में शामिल है, तो ध्यान रखिएगा। इसके लिए कैबिनेट ने लगभग अट्ठाईस हज़ार छः सौ करोड़ रुपये की लागत आएगी, यानी कुछ कुल खर्च करेगा। अब इसके तहत देखिए दस राज्यों में बारह इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी विकसित किए जाएंगे, जिसमें यह शहर छः बड़े औद्योगिक कॉरिडोर के आसपास विकसित होंगे। जो हमारा औद्योगिक कॉरिडोर है उसके आसपास विकसित होंगे। जो हमारा पहले ही सरकार ने कुछ साल पहले ही आपको औद्योगिक कॉरिडोर का घोषणा किया था, जिसमें हम कुछ पार्ट को औद्योगिक कॉरिडोर बनाएंगे, जो आगे मैं चर्चा करूंगा उस पर ध्यान रखिएगा। बारह शहरों का विकास परियोजना का, जिसमें हम बात करेंगे industrial smart city Uttar Pradesh में आगरा, प्रयागराज, उत्तराखंड में खुरपिया, बिहार में गया, पंजाब में राज, राजपुरा, महाराष्ट्र में दिग्घी, केरल में पलपक पलक्कड़, तेलंगाना में आपको ध्यान रखना तेलंगाना में जहीराबाद, आंध्र प्रदेश में ओरवकल और कोफार्ती याद रखना है। राजस्थान के लिए आप लोगों को जोधपुर, पाली में होंगे। तो जो शहर है उसका थोड़ा सा क्रम याद कर लेना, क्योंकि यह आने वाले एग्जाम में आपको आपको इंफ्रास्ट्रक्चर के संदर्भ में प्रश्न पूछ सकता है। और जहाँ भी प्रश्न होगा नवा आपको अवसंरचना निर्माण के बारे में प्रश्न होगा मेंस में, वहाँ इसके एग्जाम्पल को आप दे सकते हैं। स्मार्ट सिटी कॉरिडोर के बारे में बात होगी, स्मार्ट कॉन्सेप्ट के बारे में बात होगी, इसकी चर्चा आप लोग कर सकते हैं। तो यह न्यूज़ अच्छे से आप लोग कवर कीजिएगा। नेक्स्ट है कि यह शहर जो है कैसे होगा, इसके लिए आपको सरकार क्या करे, बारह औद्योगिक पार्कों के विकास के लगभग अट्ठाईस हज़ार छः सौ दो करोड़ रुपया निवेश करेगी। इन शहरों में लगभग डेढ़ लाख करोड़ का औद्योगिक निवेश आएगा। ये सरकारी निवेश तो इतना है, पर इसके साथ निजी निवेश कितना आएगा इसके लिए सरकार ने आंकड़ा दे रखा है डेढ़ लाख करोड़ रुपया संभावना है, इससे अधिक भी हो सकता है। इसके तहत दस लाख प्रत्यक्ष तो तीस लाख अप्रत्यक्ष नौकरियां सृजित हो सकती है इसके पूरा इकोसिस्टम को डेवलप कर लेने के बाद। नेक्स्ट इसके बाद हम बात करेंगे, देखिए यह क्यों ज़रूरी है किसी देश के लिए आपको इस प्रकार के डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो देखिए जब हम अवसंरचना निर्माण करते हैं ना, अवसंरचना निर्माण करते हैं किसी प्रकार का बड़े बड़े अवसंरचना निर्माण हम ग्रीन फील्ड कर ले या ग्रीन फील्ड जो पूरी तरह पूरी तरह नई योजना होती है, या आपको ब्राउन फील्ड अर्थात पुरानी योजनाओं को नवीकरण करना रहता है। तो देखिए इसके पीछे बहुत सा इकोसिस्टम काम करता है। जैसे आपको जितने भी कोर सेक्टर है, कोर सेक्टर के उद्योग हैं, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा हमारे देश का कोर सेक्टर कौन-कौन है। तो कोर सेक्टर के विकास में यह महत्वपूर्ण योगदान देगा। तो कोर सेक्टर आपको बताना कमेंट सेक्शन में कौन-कौन से कोर सेक्टर है। अब उसके अतिरिक्त कोर सेक्टर जितने पार्ट हैं, मान लीजिए आठ पार्ट कोर सेक्टर के, तो आपको उसके लगे रोजगार सृजन होगा, रोजगार सृजन होगा, रोजगार सृजन होगा, लोगों के पास पैसे आएंगे, पैसे आएंगे तो क्या होगा, निवेश होगा, निवेश होगा तो देश में फिर आर्थिक समृद्धि, जो मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट बता रखा है ये सर्किल वाला, वो चलने लगेगा। तो यह सब क्षेत्र में होगा, तो आठों क्षेत्र में यही क्रिएट होगा। तो किसी भी ग्रीनफील्ड या किसी प्रकार के नई परियोजना का पुनरुद्धार होता है तो सबसे पहले कोर सेक्टर आपको मजबूत होता है, कोर सेक्टर का डिमांड क्रिएट होता है, डिमांड के बाद उसके संबंध जो क्षेत्र जुड़े हुए लोग होते हैं, जिनके आपको उससे बहुत सी कंपनियां जुड़ी होती है, बहुत से आपको पब्लिक और प्राइवेट कंपनियां होती हैं, लोग उससे जुड़े होते हैं, आपको इससे लाभ मिलता है। उसके बाद उससे क्या होता है, ग्रीनफील्ड योजना से डायरेक्ट आपको रोज़गार मिलेगा, रोज़गार सृजित होगा। जान मान लीजिए हम रोडवे बना रहे हैं, इसके आसपास हम टोल टैक्स लगाएंगे, उसके आसपास हम बहुत से चीज़ों को कवर कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारा मांग बढ़ता है, मांग जैसे ही रोड के किनारे अगर रोड डेवलप होता है तो आप देखिए कोई वीरान जगह है जहाँ से एक रोड निकल जाता है, उसके आसपास क्या होगा, डेवलपमेंट विकसित हो जाएगा। वहाँ पर पड़े ज़मीनों पर लोग निर्माण करना शुरू कर देंगे, जिससे क्या होगा, यहाँ पर टूरिज़्म बढ़ता है। उसके बाद आपको, आपको क्या चीज़ें बढ़ती हैं, आपको इसके साथ साथ आपको उसका परिवेश बढ़ता है, निवेश करने के अन्य विकल्प खुलते हैं। तो इस तरीके से आपको क्या चीज़ें डेवलप होती है। आपको फिर फूड इंडस्ट्री डेवलप होगा, क्योंकि आसपास हाईवे पर आपको फूड इंडस्ट्री डेवलप होते हुए दिखेगा। उसके बाद अन्य भी पार्ट आपको डेवलप होते। इस प्रकार एक इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे देश के संपूर्ण विकास के लिए भी महत्वपूर्ण होती है। जैसे ही एक कड़ी स्टार्ट करते हैं तो उसकी दूसरी कड़ी आपको उसके साथ जुड़ती हुई नजर, तीसरी कड़ी ऐसे ही जुड़ते हुए रहेगी। तो इस प्रकार से एक चक्र आपको आरंभ हो जाता है और यह रेगुलर चलता है, ऐसा नहीं कि केवल एक, आप इसका आभास आप अपने आसपास के क्षेत्रों के विकास के संदर्भ में देख सकते हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं। इसी में देखिए प्लग एंड प्ले और वॉक टू वर्क सुविधा होंगे ये औद्योगिक पार्क में। तो ध्यान रखिएगा ये सभी औद्योगिक शहर प्लग एंड प्ले और वॉक टू जैसी सुविधा से विकसित होंगे। प्लग एंड प्ले सुविधा के तहत उद्यमी को एक ही जगह पर मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी हुई सभी सुविधाएं उपलब्ध विकसित रूप से मिलती है, जिनमें उन्हें सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग करनी होती है। अर्थात मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए जो सेटअप लगाना है, सेटअप लगाना है वो आपको एक ही जगह उपलब्ध हो जाए। बस क्या करना है, कोई कंपनी, कोई कंपनी का मालिक को बस एक धारणा विकसित करनी है कि हमको यहाँ निवेश करना है। मान लीजिए 2000 करोड़ हमको यहाँ निवेश करना है, बस पैसे लाइए, आपको सब कुछ बना बनाया मिलेगा, सरकार आपको देगी। उसके लिए आपको बस जगह आपको चूज कर लेना अपने पसंद के अनुसार। मान लीजिए बहुत से पार्क बने हुए, आपको ये पार्क पसंद आता है तो आपको ये पार्क पसंद करके यहाँ पर 2000 इन्वेस्ट कीजिए, आपको सारी सुविधा आपको दी जाएगी। तो यही प्लग एंड प्ले कॉन्सेप्ट है। अब इसके लिए ध्यान रखिएगा, अगर श्रमिक अगर पैदल टहलते हुए इसके कार्यस्थल तक पहुँच जाएंगे, वॉक टू वर्क सुविधा माना जाएगा। तो यहाँ श्रमिक को रहने के लिए भी व्यवस्था की जाएगी, मतलब साफ है मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर के पास श्रमिकों के रहने की सुविधा विकसित की जाएगी। अब जिन राज्यों के 12 औद्योगिक शहरों को विकसित किए जाएंगे उन्हें औद्योगिक यूनिट के रूप में स्थापित किया जाएगा। इस तरह बातें की जा रही है। इसके लिए ध्यान रखिएगा, कॉरिडोर का नाम यहाँ दिया हुआ, देखिए दिल्ली मुंबई कॉरिडोर, दो परियोजनाओं को महाराष्ट्र, दिग्गी, राजस्थान, जोधपुर, पाली शामिल है। Visakhapatnam Chennai industrial corridor, Hyderabad Bengaluru industrial corridor, Hyderabad Nagpur industrial corridor, Chennai आपको चेन्नई बेंगलुरु इंडस्ट्रियल पार्क के तहत 4 परियोजना शामिल की गई है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है इंडस्ट्रियल पार्कों के इन कॉरिडोर के संदर्भ में। आपको मैप में भी आप बना सकते हैं, जहाँ जहाँ से नाम दिया गया है, जैसे हैदराबाद नागपुर दिया गया, हैदराबाद आपको नागपुर यहाँ से कॉरिडोर। आप, आपको मैं मैप यहाँ लगाना छूट गया मुझसे, गलती होगी, सॉरी, मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगा, उस मैप को आपको देख के इसे समझ में आ जाएगी। चलिए आगे हम बात करते हैं। चलिए कुछ है यूपीआई और रुपये को सही मायने में वैश्विक बनाने के प्रयास जारी है, हमारे गवर्नर जी के द्वारा कहा गया है, जो आरबीआई गवर्नर है। देखिए ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2024 में संबोधन करते हुए उन्होंने कहा वित्तीय समावेशन, डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना जिसमें डीपीआई की बात हो रही है, उपभोक्ता संरक्षण और साइबर सुरक्षा, टिकाऊ वित्त और वित्तीय सेवाओं को वैश्विक एकीकरण के लिए सशक्त बनाने पर बात की गई है। ये सब बातें हुई हैं। देखिए भारत ने अपने कॉन्सेप्ट को आरबीआई गवर्नर ने कहा कि हम यूपीआई और रुपये को वास्तव में वैश्विक बनाने का ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस दिशा में भूटान, नेपाल, श्रीलंका, सिंगापुर, संयुक्त अरब अमीरात, मॉरिशस, नमीबिया, पेरू, फ्रांस और कुछ अन्य देशों ने यूपीआई नेटवर्क के जरिए रुपये कार्ड भुगतान स्वीकार करने की दिशा में उल्लेखनीय प्रगति हुई है। उन्होंने कहा कि इससे क्या होगा, हम एकीकृत भुगतान प्रणाली यूपीआई मोबाइल फ़ोन के जरिए अंतर बैंक लेन देन की सुविधा देते हैं, जबकि रुपये घरेलू रूप से विकसित यू आपको वैश्विक कार्ड को अपनाता है। तो यहाँ दो कॉन्सेप्ट याद रखना है, यूपीआई क्या करता है, अंतर बैंक लेन देन की सुविधा देता है, और क्या करता है, रुपये घरेलू रूप से विकसित एक वैश्विक कार्ड भुगतान नेटवर्क है। अब इस तरीके से कुछ बातें की गई जिसको आपको समझने की आवश्यकता है। यह बात क्यों हो रही, मैंने कुछ माह पहले, कुछ साल पहले ही आप लोग ये सब चीज़ें मैंने बता रखा था कि अमेरिका का जो फेडरल बैंक है उसने एक रिपोर्ट प्रस्तुत किया था। मैं बार बार बोलता हूँ कि उसने यह बोला था अपने फेडरल बैंक से कि आपको भारत का यूपीआई कॉन्सेप्ट को समझने की आवश्यकता है, नहीं तो यह आने वाले समय में आपके जो वीज़ा कार्ड है, वीज़ा कार्ड है, मास्टर कार्ड है, उसके कॉन्सेप्ट को समाप्त कर देगा। अब यह इतना बड़ा रिपोर्ट था, इसे समझ सकते हैं कोई अमेरिकी देश का फेडरल बैंक को यह रिपोर्ट दिया जा रहा है और उसके संदर्भ में चिंताएं व्यक्त की गई। अब यह क्यों जरूरी है? देखिए रुपया आपको न्यूनतम शुल्क नहीं लेता है, पर यहाँ पर न्यूनतम शुल्क लिया जाता है। और जहाँ पर ट्रांजैक्शन मात्रा है, जहाँ पर यूपीआई के माध्यम से ट्रांजैक्शन मात्रा नाम मात्र का आपको लिया जाता है। तो जिस तरह यह उपयोगी जो किए जा रहे हैं विकासशील देशों में अपनाए जा रहे हैं, इसका मुख्य कारण यही है कि इसके लेन देन के लिए अतिरिक्त भुगतान नहीं करने की ज़रूरत होती है। तो इसी के संदर्भ में कुछ बातें उभर कर आई, कुछ बातों को समझने का प्रयास कीजिए। सबसे पहले यह समझना है कि डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है क्या। तो इसके तहत ध्यान रखिएगा, भारत का डीपीआई जिसे इंडिया स्टेक के रूप में भी जाना जाता है, कि मुक्त और अंतर संचालित प्लेटफॉर्मों का एक समूह है जिसमें स्वतंत्र ब्लॉक्स मौजूद हैं जो विभिन्न डिजिटल अनुप्रयोगों का पहचान, भुगतान, डे, डेटा साझाकरण, सहमति प्रणाली प्रदान करता है, जिसमें हम यह कॉन्सेप्ट डीपीआई के तहत लाते हैं। अब इसके तहत क्या है, यह प्लेटफॉर्म उपयोगकर्ता को केंद्रित डिजाइन, नीति उद्देश्यों, विकासशील उपयोग के मामलों और सहभागिता के सिद्धांतों को विकसित किए गए हैं। अब आगे मैं इस पर एक कुछ बातें कहूँगा, ध्यान रखिएगा। भारत में डीपीआई के प्रमुख घटक कौन का, जैसे आधार कार्ड है, डिजी यात्रा है, डिजी लॉकर की हम बात करते हैं, या अकाउंट एग्रीगेटर की बात करते हैं। इसी तरीके के हमारे अनेक प्लेटफॉर्म बनाए गए जिससे हम डिजिटली इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर पाएँ। हम जो अपने हम क्या करते थे पहले हार्ड कॉपी में, हार्ड कॉपी में सभी चीज़ों को व्यवस्थित रखते थे, पर अब क्या करना, सॉफ्ट कॉपी में सारी चीज़ों को करना। हम आधार कॉन्सेप्ट की बात कर ले, डिजी यात्रा, डिजी लॉकर की बात कर ले, तो डीपीआई डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के मुख्य घटक हैं। नेक्स्ट याद रखना, डीपीआई समावेशी विकास, आर्थिक परिवर्तन के गति प्रदान करने की क्षमता रखता है, जिसमें इंडिया स्टेक की मॉड्यूल्स पड़ते डिजिटल क्षेत्र में प्रतिस्पर्धात्मक, समावेशित और नवाचार को बढ़ावा देता है। कुल मिलाकर डीपीआई यह कॉन्सेप्ट है जिसमें हम अपने पुराने तकनीकों को छोड़कर नवीन तकनीकों को अपना रहे हैं, जिसमें हमें समय का बचत हो, प्रबंधन हमें कम करना पड़े, साथ ही साथ हम रियल टाइम रियल टाइम क्या कर सके, मैनेजमेंट कर सके, रियल टाइम मैनेजमेंट कर सके। फिर उसके बाद भ्रष्टाचार को कम किया जा सके, इस प्रकार के देखते हैं भ्रष्टाचार कम होता है। तो ये सब मजबूत पार्ट आपको इसके साथ डिजी लॉकर के साथ दिखेंगे। चलिए आगे हम बात करें इसी में, भारत में डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचा सत्ताईस अट्ठाईस तक, याद रखिएगा, एक ट्रिलियन डॉलर डिजिटल अर्थव्यवस्था बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। तो हाल ही में मैंने इसके बारे में चर्चा किया, शायद मैं दो या तीन दिन पहले ही एक ट्रिलियन डॉलर का डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचा हमारा होगा, इस पर मैंने कुछ तथ्य आप लोगों को दिए थे, याद कीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं रुपये के बारे में। तो रुपये क्या है सबसे पहले यह समझिएगा। रुपये एक रुपये कार्ड भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, जिसे National Payment Corporation of India NPCI द्वारा विकसित एक भुगतान प्रणाली और वित्तीय सेवा उत्पाद के तौर पर देखा जाता है। क्लियर है? तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा एनपीसीआई क्या है, एनपीसीआई क्या है। इस पर मैंने आप लोग को न्यूज़ पहले भी कवर किया है। जो नए स्टूडेंट है इसको सर्च करना है, अगर नहीं आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन, यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में बता देना है, सर मुझे नहीं आता एनपीसीआई क्या है, मैं उसका उत्तर आप लोग को दे दूंगा ताकि समय की बचत की जा सके। यह घरेलू कार्ड भुगतान नेटवर्क है, ध्यान रखिएगा, हमेशा रुपये के संदर्भ में ध्यान रखना है। यह कौन सा है? घरेलू कार्ड, अर्थात भारत की सीमा के अंदर चलने वाला कार्ड भुगतान के तौर पर शुरुआत की गई थी। इसे पूरे भारत में स्वचालित टेलर मशीन, जो एटीएम्स, पॉइंट ऑफ सेल्स जिसे बोलते हैं, पीओएस, पीओएस बिक्री के एक बिंदु जिसे हम लोग कहते हैं, उपकरणों में ई कॉमर्स वेबसाइटों पर किया जा सकता है रुपये के तौर पर। अब ध्यान रखिएगा, भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 तहत प्रावधान किया गया था। भारतीय रिजर्व बैंक और भारतीय बैंक संघ, इंडियन बैंक्स एसोसिएशन जिसे आईबीए कहते हैं, भारत में एक सुरक्षित इलेक्ट्रॉनिक भुगतान और निपटान प्रणाली का अधिकार देता है इसे। तो ध्यान रखिएगा, इसी तरह की इसे उपलब्धियां मिलती है। रुपये ने समाज के विभिन्न वर्गों के लिए विभिन्न कार्ड वेरिएंट लॉन्च किए। आप देखते हैं कार्ड वेरिएंट, आप हर बैंक का अलग-अलग कार्ड वेरिएंट देखते होंगे। तो आपको ध्यान रखना, यह रुपये का जो कॉन्सेप्ट है, जैसे वीज़ा मास्टर कार्ड होता था, जो आपके कार्ड का ऊपर लिखा रहता था अलग अलग कलर से, अलग अलग वेरिएंट से, अलग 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 सुविधाओं के आधार पर, वैसे ही रुपये भी आपको अलग अलग सुविधाएँ वेरिएंट के लॉन्च किए गए। सरकारी योजना कार्डों के अलावा अगर हम बात करें तो RuPay classic, platinum, select variant card आम जनता तथा समृद्ध ग्राहकों के लिए डिजाइन किए गए। तो आपको जैसे मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड में इस प्रकार की सुविधाएँ मिलती, सेम आपको रुपये में भी मिलता है, इसे याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट याद रखना है क्या, नेक्स्ट के तौर पर हम इसे याद रखेंगे, जैसे रुपये कार्ड अब मॉरिशस के माध्यम से ध्यान अफ्रीका में उपलब्ध है, जो नेपाल, भूटान, सिंगापुर, संयुक्त अरब अमीरात के बाद जारी करने वाला पहला गैर एशियाई देश है। तो मॉरिशस के बारे में जानकारी रखनी है। अभी मैंने पेपर के स्लाइड में भी कुछ देशों का नाम रखा था, तो याद रखना आप लोगों को कहाँ कहाँ रुपये कार्ड जारी है। कुछ नोट्स याद रखना है, जैसे नोट्स में नेबरहुड फर्स्ट याद रखिएगा, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी जो हमारा चलता है उसी नीति के तहत सागर, जिसमें security and growth for all in region vision Sagar के तहत क्षेत्रों के लिए सभी के सुरक्षा और विकास दृष्टिकोण के तहत आपको यूपीआई और रुपये सुविधाएँ लॉन्च तीन देशों के बीच आर्थिक रणनीतिक संबंधों को विकसित करता है, जो भारत के संदर्भ में भारत नेपाल, भारत नेपाल, भारत भूटान, आपको भारत श्रीलंका, इस तरीके से याद रखना है आपको कुछ चीज़ों को। अब यह कॉन्सेप्ट सागर कॉन्सेप्ट क्या है, इसके लिए हमारे security growth and all regions के संदर्भ में बातें की जाती है, तो आपको यहाँ पर याद रखना है। अब चलिए आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। रुपये कार्ड अब तक मॉरिशस के माध्यम से आपको सभी जगह उपलब्ध है, गैर एशियाई देश है, रिपीट हो गया, कोई बात नहीं, हो जाता है। अब रुपये तकनीक के उपयोग में मॉरिशस के बैंकों में मॉरिशस सेंट्रल ऑटोमेटिक स्विच और कार्ड नेटवर्क के माध्यम से स्थानीय रूप से रुपये कार्ड को अनुमति मिला है हाल ही में मॉरिशस के संदर्भ में। अब मुझे यह भी याद रखना आप लोगों को कि मॉरिशस द्वारा अधिकृत किया गया है, इसके साथ साथ क्या होगा, अन्य देशों में मांग बढ़ रही है। यूपीआई के बारे में हम कुछ बात करें तो यूपीआई क्या है, यूपीआई ध्यान रखिएगा, यूपीआई कुछ नहीं, यूपीआई एक एकीकृत, एकीकृत भुगतान इंटरफेस है, यूनिफाइड आपको पेमेंट इंटरफेस है, एक डिजिटल और वास्तविक समय पर भुगतान करने वाली प्रणाली है, जिसे वर्ष 2016 में विकसित किया गया था। क्लियर है। जब इसके अतिरिक्त हम बात करते हैं यूपीआई आईएमपीएस तत्काल भुगतान सेवा, तो यह बुनियादी अवसंरचना को बनाया और उपभोक्ताओं के लिए क्या किया, उपयोगकर्ताओं के लिए किसी भी दो पक्षों में बैंक खातों के बीच तुरंत धन हस्तांतरण की अनुमति देता है यह कॉन्सेप्ट, यूनिफाइड यूपीआई कॉन्सेप्ट। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है, यूपीआई कई बैंकिंग सुविधाओं को उपलब्ध कराता है, निर्बाध फंड रूटिंग को उपलब्ध कराता है, फिर मर्चेंट भुगतान और एक मोबाइल एप्लीकेशन विलय करने की अनुमति देता है। इस तरीके की सुविधाएं आप लोगों को देता है। वर्तमान में यूपीआई नेशनल ऑटोमेटेड, ध्यान रखिएगा, clearance house N A C H तत्काल भुगतान सेवा I am P S के आधार पर सक्षम आधार सक्षम भुगतान, जिसे प्रणाली ए ई पी एस कहते हैं, भारत बिल भुगतान बी बी पी एस कहते हैं, रुपये आदि सहित भारतीय राष्ट्रीय भुगतान जो निगम एन पी सी आई द्वारा संचालित प्रणाली में सबसे बड़ा है। तो ध्यान रखिए, जो एन पी सी आई सुविधा देता है, जिसमें हम पाठ करते हैं एन ए सी एच की बात करते हैं, I am P S की बात करते हैं, फिर ए ई पी एस की बात करते हैं, इसी तरह रुपये की बात करते हैं, फिर उसके बाद आपको याद रखना है B P B B P S की बात करते हैं, फिर उसके बाद आपको यू पी आई की बात करते हैं। जो एन पी सी आई सुविधा देता है उसमें सभी सुविधाओं में यू पी आई सबसे बृहद है, सबसे व्यापक है, सबसे बड़ा है लेन देन के मामले में, क्योंकि ध्यान रखिएगा सभी लेन देन, पैसे की लेन देन सबसे ज़्यादा यू पी आई के माध्यम से हो रही है। इसके आंकड़े भी आए हुए हैं, तो आपको याद रखना है। अब 2023 में यूपीआई के माध्यम से 2 लाख करोड़ रुपये से के 100 अरब से अधिक लेन देन आपको ध्यान रखिए हुआ है। तो इसके तहत आंकड़े भी दिए हुए हैं, आपको बजट में भी आंकड़ा इसके बारे में दिया गया है। यूपीआई भुगतान करने वाले देशों में फ्रांस, संयुक्त अरब अमीरात, मॉरिशस, इस सब का नाम याद रखना है, जो मैं बार बार आप लोगों को रिवाइज करा रहा हूँ। यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्लियर है। अब यूपीआई की यात्रा की हम बात करें तो ध्यान रखिएगा, अगर हम जुलाई 2021 से भूटान से शुरू करें तो कहाँ तक 2023 तक पूछते तो सभी देशों को आपको याद रखना है। इसके बाद में यूपीआई ग्लोबली तौर पर हम कैसे आपको कंट्री को क्या लाभ दे पा रहे हैं, तो आपको यहाँ एक चार्ट दिया हुआ, इस चार्ट को आप ज़रूर एक बार देखिएगा, समझने का प्रयास कीजिएगा। क्लियर है। चलिए आगे हम बात करेंगे। तो देखिए कुछ बात यूपीआई अब भारत के कुल रिटेल जो है, रिटेल जो भुगतान है, डिजिटल भुगतान, उसका 80% से अधिक आपको यूपीआई से किया जा रहा है। पहले क्या होता था, पोस्ट मशीन से होता था या एटीएम से पैसा निकाल कर नगद हम लोग दिया करते, जिससे भ्रष्टाचार बहुत बढ़ा करता था। भ्रष्टाचार के बड़े-बड़े केस आपको देखने को मिलते थे पहले, हालांकि अभी भी केस कम नहीं हुए हैं, पर यह जो लेन देन के मामले जो आपको भुग होता था भ्रष्टाचार, वो कम हो गया है। अब जो पैसे हम, जहाँ तक मैं अपनी बात करूँ, आप अपनी बात करोगे, तो लगातार आप लोग देखते होंगे कि यूपीआई से पैसे आप लोग ट्रांसफ़र करें। मुझे लगता है कि 5 से 6 साल में मैंने वॉलेट से पैसे किस कुछ ही दिनों, कोई क्या कहते हैं, कुछ, कुछ दफ़ा ही किसी को दिया होगा। तो ध्यान रखिएगा, ये सब चीज़ें याद रखिएगा, ये आम जनता तक पहुंचा है। 28-29 तक इसके 91% योगदान देने की उम्मीद है, अर्थात हम अभी 24 में है, अगर पच्चीस, अट्ठाईस, उनतीस की हम बात करें तो अगले कुछ ही वर्षों में हम यह जो लेन देन यूपीआई के माध्यम से डिजिटल भुगतान की बात करें उसमें कुल रिटेल में 91% का योगदान देगा। तो सोचिए हमारा देश पूरी डिजिटली पेमेंट करेगा। द इंडियन पेमेंट्स जो हैंडबुक है 24-29 के शीर्षक वाली रिपोर्ट में कहा गया कि भारत के डिजिटल भुगतान परिदृश्य पिछले 8 साल में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई है। उद्योग में अनुमान है कि यह मात्रा तीन गुना से अधिक विस्तार होगा और हमारा डिजिटलीकरण जिस तरीके से हुआ है उस तरीके से और भी बेहतर होगा। अगर हम बात करें दो हज़ार डिजिटल भुगतान दो हज़ार तेईस चौबीस में एक एक सौ उनसठ अरब से बढ़कर ध्यान रखिएगा कितना हो गया है, आपको चार सौ इक्यासी अरब डॉलर तक पहुंचने की आपको अनुमान है। कब तक? अट्ठाईस उनतीस तक, तभी तो हम इक्यानवे प्रतिशत का योगदान कर पाएंगे। तो इस तरीके से कुछ आंकड़ों आंकड़ों को याद रखना है। देखिए आपको यूपीआई रुपये से भीम से आपको प्रश्न पूछे जा चुके हैं, आपको यूपीएससी 2018 में, 2017 में, तो आपको ध्यान रखना प्रश्न ऐसे ही पूछे जाते हैं, आपको टॉपिक वही पढ़ना है जो बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, रिवाइज किया जाता है। जो लोग बोलते हैं कि नहीं प्रश्न रिवाइज नहीं होता, सोच के देखिए कौन टॉपिक रिवाइज ज़रूर होगा, प्रश्न की प्रश्न की प्रकृति जरूर चेंज होती है, पर आपको ध्यान रखना टॉपिक बार बार रिवाइज होता है। अठारह में आप देख रहे हैं, सत्रह में देख रहे हैं, तो इसका उत्तर क्या होगा आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। इसको पढ़कर पॉज कर लीजिएगा वीडियो को, अच्छे से पढ़िएगा, जो चीज़ें बताई गई हैं उसके अतिरिक्त मैंने पहले भी कुछ बातें बता रखा है, तो ध्यान रख के इसको सॉल्व करने का प्रयास कीजिए। हालांकि दोनों का उत्तर ए होगा। चलिए आगे हम बात करेंगे। फिर देखिए 2017 में ही प्रश्न पूछा है यूपीपीसीएस के द्वारा कि राष्ट्रीय भुगतान निगम देश में वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने में मदद है, तो बिल्कुल है ऐसा। एनपीआई एनपीसीआई ने रुपये कार्ड भुगतान योजना शुरू की है, ये 2017 की बात कर रहा है। तो ये कौन सा कथन सही? तो एकदम सिंपल सा प्रश्न यूपीएससी से पूछा था, सोच के देखिए अगर ये भी गलत हो जाएगा तो फिर आप कहाँ एक्सटेंड कर रहे हैं खुद के इस कंपटीशन के दौर में, आप सोच के देखिएगा। तो चलिए इसका सही उत्तर आपको सी होगा, ध्यान रखना है। तो पढ़िए वही टॉपिक जो एग्ज़ाम में आए, और मैं मेरा टैगलाइन, हमारी टैगलाइन भी नई शुरुआत की गई है, पढ़े वही जो एग्ज़ाम में आए। तो इसी कॉन्सेप्ट के आधार, ज़्यादा ज्ञानी नहीं बनना है, ज़्यादा विद्वान नहीं बनना, ज़्यादा प्रोफेसर नहीं बनना, पंडित नहीं बनना है। कहने का अर्थ यह है आपको उतनी चीज़ें ज़रूर पढ़ के जानी है जो एग्ज़ाम में आपको प्रश्न जहाँ से सॉल्व कराए, आपका कटअप मार्क्स पास कराए, आप उसके सेफ जोन में रहें और आपका सिलेक्शन हो जाए, अधिकारी बन जाइएगा, उसका जितना ज्ञान लेना होगा लेते रहिएगा, ठीक है ना। चलिए मेंस का उत्तर हम एक प्रश्न आपको देते हैं। भारत का बढ़ता हुआ यूपीआई भुगतान प्रणाली न केवल भारतीय सीमा बल्कि सीमा पार वित्तीय लेन देन का प्रमुख साधन बन रहा है, तो क्या इस तथ्य से सहमत हुआ जा सकता है? तो आप इसके संदर्भ में ढाई सौ शब्दों में उत्तर दीजिएगा। जो बातें मैंने ऊपर बताया है, सीमा के अंदर, सीमा के अंदर, सीमा के बाहर कैसे आपको यूपीआई और भुगतान प्रणाली जो है कैसे वो लाभ का लाभप्रद है, आपको इसके बारे में बताना है। तो ढाई सौ शब्द, शब्द सीमा का ध्यान जरूर रखें आप लोग, अतिरिक्त लिखने का प्रयास नहीं करें, नहीं तो क्या होता है दूसरे प्रश्न पर आपको यह हावी हो, जब वह फुल लेंथ क्वेश्चन होगा तो उसमें समय लगेगा, समय की बचत बहुत ज़रूरी होती है, इसका ध्यान रखिएगा। चलिए आगे हम बात करेंगे।
तो देखिए इसका Hindi news paper analysis का जो वीडियो है बिल्कुल फ्री होता है आपको, लेकिन इसका प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू और इन की पॉइंट्स प्राप्त करने के लिए और जो डेली आपको आंसर राइटिंग प्रोग्राम है और वीकली आंसर राइटिंग प्रोग्राम है, वीकली जो चलाया जाता है संडे को आपको ग्यारह ए एम में क्वेश्चन दिए जाते हैं। तो यह जो प्रोग्राम है उसमें शामिल होने के लिए मात्र पाँच सौ निन्यानवे प्लस टैक्स, तो आपको छः सौ चौदह के अप्रोक्स पड़ेगा। आपको एक ईयर की वैलिडिटी के साथ ये उपलब्ध होगा। साथ ही मेंटरशिप मेरे द्वारा दिया जाता है हिंदी न्यूज़पेपर का। आपको दुनिया का जितना भी क्वेश्चन है, जितना भी टॉपिक है जो कंपटीशन में पूछा जाता है, वो पीसीएस हो, यूपीएससी हो या वनडे एग्जाम किसी की हम बात कर ले, वहाँ करंट के कॉन्सेप्ट आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। जैसी परीक्षा की प्रकृति बदल रही है तो वन लाइनर से क्वेश्चन का सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते, रट्टा मार के आप सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते हैं। तो इसलिए इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा आप लोग और चीज़ों को राइट डाउन करना है, लगातार प्रयास करना है, आंसर राइटिंग डेली करनी है, चीज़ों को कवर करना है। देखिए इसके साथ हम लोग 70 bpsc के लिए टारगेट बैच और 71 बीपी के लिए फाउंडेशन बैच आप लोग के लिए स्टार्ट किए हुए हैं। साथ ही 30 mcq आपको प्रोवाइड कराया जाता है डेली टेलीग्राम चैनल पर, 30 से अधिक आप इसमें लगातार आप भाग, भाग ले सकते हैं। अब ध्यान रखिएगा यह बहुत ही न्यूनतम बेसिक फ़ी हम लोग रखते हैं आप लोगों के लिए, ताकि सभी लोगों के लिए अफोर्डेबल हो और दूर दराज तक के लोग भी जो यह पे करके अपनी सुविधा लाभ ले सके। बहुत बड़ी राशि नहीं, बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पर इसी की राशि आपको पंद्रह हज़ार बीस हज़ार मिलेगी। तो चलिए आगे हम बात करते हैं। यह भी इम्पोर्टेंट है। तो राष्ट्रीयकरण के बाद बैंकिंग प्रणाली में दूर रहे गरीब। देखिए राष्ट्रीयकरण हम दो बार कर चुके हैं, फिर भी हमने वित्तीय समावेशन के मामले में जहाँ तक विकास होना चाहिए वो कम है। हालांकि ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि वित्तीय समावेशन के समावेशन के लिए सरकारें पहले की सरकारें प्रयास नहीं किए, प्रयास लगातार हुआ है, समय अंतराल के साथ हुआ है, पर जो तीव्रता होनी चाहिए ना, तीव्रता होनी चाहिए उसके लिए वो तीव्रता नहीं देखी जाती है। रीज़न उसके पीछे है कि मंशा आपका स्पष्ट होना चाहिए, मंशा स्पष्ट होना चाहिए, आपको सहयोग की नीति होनी चाहिए, साथ ही साथ हमें फ्यूचर स्ट्रैटेजिक होनी चाहिए कि फ्यूचर में हम डिजिटल इकोनॉमी को कहाँ लेकर जाते हैं। फिर आवश्यकता के अनुसार, आवश्यकता के अनुसार आपको डिमांड को पूरी करने की क्षमता होनी चाहिए। ऐसी बातें आपको आपके किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर, किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन की मूल मंत्र है। तो यही बातें इस इंटरफेस में बातें आपको निकल के आ रही होंगी। अब ध्यान रखिएगा, कुछ चीज़ें ध्यान रखिएगा। महिला सशक्तिकरण को दिया है नया आयाम, 30 करोड़ महिलाएं बैंकिंग प्रणाली से जुड़ी है। जनधन योजना, जनधन योजना आपको 10वीं वर्षगांठ मनाई गई है, उसी के उपलक्ष्य में जब योजना शुरू हुई थी तब लेकर संशय था। कुछ लोग पूछा पूछा क्या इतनी बड़ी संख्या में लोगों को बैंकिंग प्रणाली से लाना संभव है, तो क्या इस प्रयास में कोई ठोस बदलाव आएगा? तो ये सब बातें प्रधानमंत्री के द्वारा बातें की गई है। कुछ चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा। जब हमारी धारा ऐसे है, ठीक है ना, और हम धारा ऐसे मोड़ना चाहते हैं और उसमें आमूलचूल परिवर्तन करता करना चाहते हैं ना, तो इकोसिस्टम जो हमारा इकोसिस्टम वो क्या करता है, इसके विरोध में रहता है, नेगेटिव व्यू से रहता है। समर्थन में लोग कम होंगे पर विरोध में लोग कम अधिक होते हैं। मुझे याद है अभी भी संसद के पटल पर पी चिदम्बरम जी की एक वक्तव्य जिसमें उनके द्वारा बोला गया था कि कुछ रेड़ी और जो ये सब लोग हैं, छोटे-छोटे जो उद्यमी हैं, उनको यह सुविधा कैसी दी जाएगी, क्या बैंक वहाँ तक पोस्ट मशीन लेकर जाएगी। तो इसलिए कुछ चीज़ों को समझने की आवश्यकता है कि आपकी नेतृत्व में दूरदर्शी प्रवृत्ति होनी चाहिए। क्या भारत 1947 का भारत अभी होगा दो हज़ार चौ, चौ, आपको चौबीस में? क्या भारत 2047 में जो जो भारत ने सपने दे रखे वही सपने 1947 में हो सकते थे? तो सपना जो होना चाहिए ना, हमेशा अगले 50 से 100 वर्ष के नियमन के आधार पर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम अगले 5 साल शासन करेंगे तो 5 साल तक हम खाना पूर्ति करके निकल लें और हम उतना ही काम करें जितना सुविधाएं उपलब्ध कराई जा सके और कुछ चीज़ों को हम मॉडरेट कर पाएँ। हमारा विज़न यह होना चाहिए, आपका भी विज़न यह होना चाहिए, अगले 25 साल, 50 साल, 100 साल में आप हमारे इकोसिस्टम को, भारत के इकोसिस्टम को क्या देकर जाएं जिससे उसका लाभ आने वाले समय में उसको भुगतान हो, उसका पेमेंट, उसको सरप्लस मिले। तो यही है डिजिटल वित्तीय वित्तीय समावेशन। तो ध्यान रखिएगा, अगर मैं एक न्यूट्रल तरीके से सर्च करूं, बताऊं, अगर भारत में डिजिटल, डिजिटल आपको क्रांति नहीं आती तो भारत अभी भी क्या होता है, उन राष्ट्रों के श्रेणी में होता है जहां पर तृतीय विश्व, तृतीय विश्व के देश, अफ्रीकी देश के देश, अफ्रीकी देशों, देशों के क्रम में खड़े लोग हैं। देखिए, सबसे बड़ा पावरफुल है इकोनॉमी, इकोनॉमी और इकोनॉमी को चलाने वाला कॉन्सेप्ट जो है, चलाने वाला माध्यम है, अगर वो आपके पास तीव्र है, तीव्रतम है और नवीन है, तो आपको यह है ना, सारे देश आपके इस प्रणाली को अपनाने के लिए उत्सुक दिखाएंगे। इसलिए यूपीआई को लगातार समर्थन मिल रहा है विश्व के देश को, विश्व के अन्य देशों से। ध्यान रखिएगा, आप इस तरह के डिजिटल क्रांति अगर ली आते हैं तो अमेरिका का मोनोपोली, यूरोपियन कंट्री का मोनोपोली आप समाप्त करेंगे और आप इस क्षेत्र में महारत हासिल कर लेंगे, एक उम्दा उम्मीदवार के तौर पर उभरेंगे। जैसे इसरो का उदाहरण ले सकते हैं, भारत का डीआरडीओ का ब्रह्मोस मिसाइल जैसे आप देख सकते हैं। कोई समझ सकता था 2014 से पहले क्या हम रक्षा का जो उत्पाद है वो दूसरे देशों को बेचेंगे? कभी सोच सकते थे हम लोग? नहीं, हम निर्माण पर ही दूसरे देशों को खरीदने की ही बात करते थे, पर नेतृत्व ऐसा मिला कि चीज़ों को क्या किया, विजुअलाइज किया कि अगले 25 साल, 50 साल, 100 साल में हमारा देश कहाँ तक जा सकता है, उसकी क्षमता कहाँ तक यूटिलाइज हो सकती है, इस चीज़ को समझने का प्रयास। मैं कोई यह प्रधानमंत्री का ना मोदी का कोई व्याख्या नहीं कर रहा हूँ, मैं नीतियों को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, उनके विचारों को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। ऐसे ही विजुलाइज नेता की आवश्यकता होती है सिस्टम में, ऐसे ही विजुलाइज प्रशासक की आवश्यकता होती है सिस्टम में, जो हमें न्यूनतम पैसा लगवाए, दस रुपया लगवाए, दस रुपया लगवाए और आने वाले समय में उसे सौ रुपया हम प्रॉफिट कमा पाए। ऐसे सोच वाले लोगों का प्रशासन में आपको इकोसिस्टम में आवश्यकता होता है और इसी तरीके से लाभ आपको दिया जा सकता है। तो चलिए आगे हम बात करेंगे इसमें कुछ। <clears throat> देखिए, भारत में जो वित्तीय राष्ट्रीय बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, सबसे पहले उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का हुआ, उसके उन्नीस सौ अस्सी में छः बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, जिसको क्या किया गया, सरकार सार्वजनिक नियंत्रण आपको क्या किया, स्थापित किया गया। भारत का बैंकिंग क्षेत्र स्वतंत्रता के पश्चात प्रमुख रूप से निजी हाथों में था। एक और जहां भारत के सामाजिक आर्थिक विकास सहयोग के लिए इन बैंकों को कोई रुचि नहीं होती थी, दूसरी तरफ इनको प्रशासन और विनियमन भी खराब स्थिति होता, क्योंकि सरकारी नियंत्रण में नहीं रहते थे, तो ये अपने मनमार्जी करते थे, अपने पैसे वसूलते थे, अपने आधार पर रेट फिक्स करते थे पैसे देने या लेने का। अब ध्यान रखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस से पचपन के बीच लगभग छोटे बड़े तीन सौ से अधिक बैंक बंद हो चुके थे। साथ ही इन्हीं ही बैंकों में जमा लोगों की जमा पूंजी भी डूब चुकी थी। इसलिए अब ये बैंक भारत में ग्रामीण क्षेत्र तक पहुंच से दूर थे। इन बैंकों के माध्यम से कुछ उद्योग कालाबाजारी, जमाखोरी जैसे लिप्त हो चुके थे। तो ऐसा इकोसिस्टम ऐसा बन चुका था कि ना चाहते हुए भी, ना चाहते हुए अगर मान लीजिए कि हम, मेरे पास कुछ रुपये हैं, मैं उसे सेव करना चाहता हूँ, तो बैंक में नहीं डालता था। रीज़न उसके पीछे, कब यह बैंक डूब जाएगा, कब यह पैसा लेकर भाग जाएगा, कब यह और नियम लगा देगा, इसका नियमन ना सरकार के पास था ना कोई ऐसा संस्था के पास था। इसलिए ध्यान रखिएगा, आरबीआई को उस समय उतनी शक्तिशाली नहीं हुआ करते जिसके आधार पर इसे कंट्रोल किया जा सके। तो ध्यान रखिएगा, इन सब चीज़ों को हम समझने का प्रयास कीजिए। भारत का वित्तीय जो समावेशन को बढ़ावा देने के लोगों को विशेषकर ग्रामीण आबादी बैंकिंग व्यवस्था से जोड़ने के लिए सरकार बैंकों का समर्थन चाहती थी, किंतु बैंक सरकार के प्रशासनिक नियंत्रण के बगैर यह मुमकिन नहीं था। अतः सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में और उन्नीस सौ अस्सी में बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया। दो मेजर उद्देश्य थे, ग्रामीणों क्षेत्र, ग्रामीण परिवेश तक बैंकों को पहुंचाना और प्रशासनिक नियंत्रण स्थापित करना। बैंकों की स्थिति सुधार करने के लिए बैंकों का विलय सिफारिश पहले नरसिम्हन समिति के द्वारा किया गया, फिर पी जे नायक समिति के द्वारा किया गया। तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा नरसिम्हन समिति की स्थापना कब की गई थी, पी जे नायक समिति की स्थापना कब की गई थी, इसने अपने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की। अब भारतीय बैंक संघ के अनुसार उन्नीस में अब तक लगभग 50 बैंकों का विलय किया जा चुका है। न्यू बैंक ऑफ इंडिया का पंजाब नेशनल बैंक में विलय अतीत में एक पहला बड़ा विलय माना गया। अब यह कुछ समय पश्चात 2017 में भारतीय महिला जो महिला बैंक पांच अन्य बैंकों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में विलय कर दिया गया और इस विलय के बाद एसबीआई विश्व के 50 बड़े बैंकों की सूची में शामिल हो गया। इसके अतिरिक्त 2019 में विजया बैंक, देना बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा में विलय कर दिया गया। इस तरीके से विलय लगातार हुए। पर राष्ट्रीयकरण समझ में समझने का प्रयास कीजिए, बैंक है जिस पर नियंत्रण कौन करेगा, आपको सरकार करेगी। सरकार के तहत अर्थात आरबीआई का नियंत्रण स्थापित होगा, उसका प्रशासनिक उसका जो नियमन होगा वो आरबीआई के माध्यम से सुचारू रूप से चलाया जाएगा। ये सब बातें अब निजी हो या सार्वजनिक हो, क्लियर है, उसको निर्देश दे सकता है आरबीआई। इस तरीके से केवल आपको समझने का प्रयास कीजिएगा। जब जन जन धन योजना के बारे में जब सबसे बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी वित्तीय समावेशन पहल शुरू की गई थी, उसके कुछ डाटा को याद कर लीजिएगा। जैसे योजना ने पिछले एक दशक में देश के बैंकिंग और वित्तीय परिवेश में पूरी तरह बदल डाला। वर्ष 2014 में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर यह संबोधन में इसे ऐलान किया गया था। सड़सठ प्रतिशत जन धन खाते ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में खोले गए, जिसमें ध्यान रखिएगा पचपन प्रतिशत अकाउंट जो है महिलाओं का है, महिलाओं का सशक्तिकरण है। मैंने कल भी बताया था पैसे आने से क्या लाभ होता है, केवल बैंक अकाउंट खुल जाने से उसमें क्या लाभ होता है, तो इसको कल के वीडियो से देख लीजिएगा, फिर वही बातें दोबारा दोहराने की जरूरत नहीं है। ध्यान रखिएगा चौदह दशमलव सेवन टू करोड़ जन धन खाते मार्च 2015 में थे, वहीं 2.3 लाख करोड़ रुपए जमा इन खातों में फिलहाल अभी है। तो ध्यान रखिएगा दो तैंतालीस सौ बावन रुपये औसत जमा रकम थी प्रति खाते में 14 अगस्त 2024 तक। अर्थात औसत खाता हम बोलें, जितना भी खाता भी है जनधन खाते में, जनधन खाते में, उसका औसत कितना हम बात तैंतालीस सौ बावन रुपया। अब है कि छत्तीस पॉइंट जीरो सिक्स करोड़ रुपये रुपये डेबिट कार्ड जरिए किए गए जाने वाले धन धन योजना के तहत अब तक खर्च किए गए। सर नवासी point six seven P O S POS machine जो होता है उसके तहत आपको योजना में लॉन्च करने के बाद खर्च किए गए। तिरपन दशमलव वन थ्री करोड़ खाते हो गए हैं चौदह अगस्त 2024 में। अब उसके बाद ध्यान रखिए आपको पंद्रह हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ रुपये जमा थे मार्च 2015 में इन खातों में। अब ये आंकड़ा पंद्रह का क्यों दिया गया है, इसलिए कि हम वर्तमान के साथ इसका तुलना कर सकते हैं। वर्तमान का आंकड़ा मैंने कल ही दिया था, तो आप जाके इसे ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए आगे हम बात करते हैं। पीटी फैक्ट याद रखिएगा, गोवा में पहले पाकिस्तानी ईसाई को नागरिकता भारत की दी गई है। इनका नाम याद रखिएगा जोसेफ फ्रांसिस ए परेरा, जो सीए के तहत भारतीय नागरिकता पाने वाले राज्य के पहले व्यक्ति है, अर्थात गोवा के पहले आपको व्यक्ति हैं। तो इस तरीके से याद रखिएगा। हाल ही में असम में भी एक पहले व्यक्ति को दिया गया इस बिल के तहत। तो इस तरीके कुछ कुछ नाम आएंगे जिनको याद रखना है, ठीक है ना। इनके बारे में कुछ दी गई है, एक बार डिटेल पढ़ लीजिएगा, उसकी आवश्यकता नहीं है, पर पीटी फैक्ट के तहत इनका नाम याद जरूर रखिए, जोसेफ फ्रांसिस ए परेरा, जो पाकिस्तानी मूल के थे। उन्होंने 2013 में, 1960 में पाकिस्तान गया था, उससे पहले 2013 में गोवा आए, उसके बाद गोवा में बस गए और वहाँ से नागरिकता इनको अभी वर्तमान में दी गई है। चलिए आगे हम बात करेंगे। जलवायु परिवर्तन के कारण विश्व धरोहर संकट में है। तो याद रखिएगा कि जलवायु परिवर्तन कैसे समस्या का समाधान निकालना आवश्यक है, जलवायु परिवर्तन जैसे समस्याओं का, अन्यथा नहीं तो हम क्या करेंगे, हमारी विरासत ही समाप्त हो जाएगी। मैंने याद है, मैंने कुछ माह पहले ये बात बोला है कि अगर हम अगले सौ साल तक हम बेहतर समाधान नहीं ढूंढ पाए ना, तो अगले तीन सौ छः, चार सौ, दो सौ से तीन सौ सालों के अंदर हमारा ही अस्तित्व समाप्त होने लगेगा। मानव अस्तित्व की बात मैं कर रहा हूँ, यहाँ जीव जंतुओं की बात नहीं कर रहा हूँ। मानव अस्तित्व ही समाप्त होने की स्थिति में हो जाएगा अगर हमने ऐसा कोई ठोस कदम नहीं उठाया, केवल कागजी और सम्मेलनों तक अपने निर्णय को सीमित रखे तब तक की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए, केवल जलवायु परिवर्तन केवल मानवीय जीवन को प्रभावित नहीं करता, वो क्या कर रहा है, सांस्कृतिक विरासत जो प्राकृतिक है, सांस्कृतिक है, उस पर भी आ, क्या कर रहा है, असर डाल रहा है। इसलिए जरूरी है संरक्षण की यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में वर्तमान में बारह सौ तेईस स्थल शामिल है, जो सांस्कृतिक, ऐतिहासिक और वैज्ञानिक महत्व को देखते हुए सूची में शामिल किया जाता है, इसलिए इनका संरक्षण जरूरी है। इंडोनेशिया की सुनक सिस्टम शीर्ष पर है, सुबक सिस्टम ध्यान रखिएगा। क्लाइमेट एक्स की सूची में शीर्ष पर आपको इंडोनेशिया का सुबक सिस्टम है, जो बाढ़, अत्यधिक गर्मी, सूखे के खतरे के प्रति संवेदनशील है। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया का काकड़ू नेशनल पार्क, जिसे जंगल में आग का खतरा है। चीन का क्वाड जो एम्पीरियल, आपको एम्पीरियल ऑफ द वर्ल्ड सूखे के खतरे हैं वहाँ पर। सूची में शामिल अन्य प्रमुख स्थलों में ऑस्ट्रेलिया का सिडनी ओपेरा हाउस, अमेरिका का ओलंपिक ओलंपिक जो नेशनल पार्क है, कोरिया का संसा बौद्ध पर्वत मठ सभी शामिल है। तो इसका नाम याद रखिएगा। सोलह प्रकार के जलवायु खतरे हैं इसके लिए। वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन मौजूदा दर को देखते हुए शोधकर्ताओं ने बताया कि सोलह अलग अलग जलवायु खतरों की भविष्यवाणी की गई, जिसके तहत विश्व धरोहर स्थल को खतरा, जिसमें अत्यधिक गर्मी से लेकर चक्रवात, तटीय कटाव, भूस्खलन जैसी मौसमी घटनाएं शामिल हैं। अगर हम भारत के जलवायु कुछ बात करें तो जैसे कोणार्क सूर्य मंदिर, जो ग्लोबल वार्मिंग के मौजूदा रफ्तार को रोक नहीं लगाई गई तो पाँच डिग्री तक बढ़ जाएगी। इससे उड़ीसा का तटीय इलाकों में भारी ज्वार भाटा आएगा। इसके प्रसिद्ध जो स्थल है कोणार्क सूर्य मंदिर बह बह जाएगा, ऐसी बातें की जा रही है। मानसून बारिश से होने वाले मिट्टियों का कटाव होगा, इसकी संरचना खतरा बना रहेगा। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान जो सिक्किम में है, इसके तहत जलवायु परिवर्तन पहले वनस्पति पैटर्न प्रजातियां प्रभावित होंगी। हालांकि अठारह ग्लेशियर इस घिरे होने से इस दुनिया सबसे ज़्यादा खतरा ग्लेशियरों के पिघलने से है। तो जलवायु परिवर्तन ग्लेशियरों को ग्लेस, ग्लेशियर जो है उसको पिघला रहे हैं, तो इस तरह का इकोसिस्टम जो इसका है कंचनजंगा का वो भी प्रभावित होगा। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के इस क्षेत्र में तापमान का बढ़ाव बदलाव व्यापक देखने को मिला है, असर पड़ा है, पानी की कमी है, बढ़ती जैव विविधता है, प्रदूषण बढ़ती है, घास अनियंत्रित वृद्धि हो रही है जिसके धीरे धीरे तबाह हो रहा है। तो इस तरीके से केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भी कहीं ना कहीं जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से झेल रहा है। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान जहाँ पर क्या है कि आपको पिछले साठ वर्षों में समुद्र के स्तर में वृद्धि के कारण सुंदरवन के 210 वर्ग किलोमीटर भूमि खो दिया है। समुद्र का स्तर मिट्टी की गुणवत्ता को प्रभावित करता है। आप देखते होंगे जब पानी आता तो यहाँ के जीव जंतु बहते हुए दिखते होंगे, तो कहीं ना कहीं प्रभावित करता है जलवायु परिवर्तन के कारक भी इसमें। फिर उसके बाद गोवा का चर्च और कॉन्वेंट भी बाढ़, चक्रवात और भूस्खलन जैसे चरम मौसमी घटनाओं का कारक प्रभाव इसमें हो रहा है, नुकसान इसको हो रहा है। तो इस तरीके से कुछ आंकड़े दिए गए जिसको समझने की आवश्यकता है। यहाँ पर कुछ आपको समझने की आवश्यकता है तो क्या यूनेस्को का फुल फॉर्म आपको समझने की आवश्यकता है। यह क्या करता है? यह करता है सांस्कृतिक और भौतिक महत्व के स्थलों को संरक्षण करता है, जो हम हमारे पूर्वजों ने कभी निर्माण किया था, उसे सजोया था, उसे क्या किया था, संरक्षित किया था। उसको हमको क्या करना, आने वाले भावी पीढ़ी है, आने वाले भावी पीढ़ी के लिए सुरक्षित करना है कि वो अपने इतिहास को समझ सके, अपने संस्कृति को समझ सके, अपने रहन सहन को समझ सके, कैसे विश्व एक दूसरे के साथ प्रतिबद्ध था उसको समझ सके, इसके लिए संरक्षण किया जाता है। विश्व धरोहर स्थलों की सूची में विश्व धरोहर कार्यक्रम वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम द्वारा तैयार किया जाता है। यूनेस्को की अभी मुझे कमेंट सेक्शन बताइए कि इसी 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 संस्था का एक बैठक दिल्ली में आयोजित की गई थी, वो कौन से क्रम का था मुझे यह बताइएगा। साथ में इस बैठक में कितने विश्व धरोहर को विश्व धरोहर को सूची में शामिल किया गया है ना, यूनेस्को के विश्व सूची में शामिल किया गया, मुझे बताइएगा भारत का कौन है सूची में शामिल किया गया। हालांकि इस पर मैंने न्यूज़ कवर किया है। चलिए आगे बात करेंगे। यहाँ पर यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची समिति में आपको द्वारा इस कार्यक्रम को प्रसारित किया जाता है और सूची तैयार किया जाता है। अगर हम बात करें यूनेस्को विश्व भर में सांस्कृतिक और प्राकृतिक धरोहर जो पहचान, संरक्षण, सुरक्षा प्रोत्साहित करने के लिए कोशिश करता है, वो काम करता है। यूनेस्को द्वारा वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में अपनाई गई विश्व सांस्कृतिक प्राकृतिक संरक्षण कन्वेंशन के तहत इसके साथ समझौते होते हैं। अब भारत में पैंतीस सांस्कृतिक, सात आपको प्राकृतिक, एक मिश्रित सहित कुल तैंतालीस विश्व धरोहर स्थल शामिल है वर्तमान में दो हज़ार चौबीस का आज के डेट में। जब हम बात करेंगे लास्ट कौन है तो असम का जो मोईदाम्स बन भारत का तैंतीस तैंतालीसवां आपको विश्व धरोहर स्थल है, जो महत्वपूर्ण उपलब्धि क्योंकि यह असम का पहला भी ऐसा सांस्कृतिक क्या स्थल है। तो सांस्कृतिक स्थल पैंतीस है, सात है भारत का, एक मिश्रित, कुल तैंतालीस है, ध्यान रखिएगा। यह अहोम राजवंश से अहोम राजवंश से जुड़ा हुआ आपको कब्रगाह है, कब्रगाह। इस पर मैंने न्यूज़ पहले कवर किया, जाके देख लीजिएगा जिस समय जिस समय इसको सूची दिया गया था उस समय विस्तृत मैंने इसकी अहोम चर्चा की थी, सबको बारे में आपको ज़रूर जानकारी होनी चाहिए। चलिए आगे हम बात करेंगे, पहली बार महिला होगी ईरानी सरकार की सार्वजनिक चेहरा। तो यह क्यों इम्पोर्टेंट है, तो ध्यान रखिएगा, यह इम्पोर्टेंट इसलिए भी है कि जब हम मुस्लिम कंट्रियों में, मुस्लिम कंट्री, मुस्लिम जगतों में जब महिला महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं ना, महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, महिला बराबरी की बात करते हैं, महिला बराबरी की बात करते हैं, बराबरी अवसरों की समानता की बात करते हैं, स्व पहचान की बात करते हैं, तो यह कहीं ना कहीं बोनी पड़ती नज़र आती है जो यूरो अरब के कंट्री है। अब यहाँ पर यहाँ पर समझने की आवश्यकता है कि जब हम आने वाले 100 साल 200 साल बाद समानता की लड़ाई को जब उच्च चरम पर देखेंगे तो क्या यही स्थिति बनी रहेगी कि आपको अवसर देने की आवश्यकता है। धर्म आपका एक आचरण पद्धति है जो आपके जीवन का उत्थान करती है, वो कि आपको वर्तमान समय के साथ पीछे नहीं ढकेलती है। जब महिला, जब मान लीजिए किसी देश की देश की आबादी दो तरीके से होती है, एक पुरुष का एक महिला का, अगर दोनों फिफ्टी फिफ्टी के रेशियो में है तो मान लीजिए फिफ्टी मेहनत कर रहा है, मेहनत सृजन कर रहा है, सृजन कर रहा है संसाधनों का, और उसका उपभोग यह कर रही है, तो यह डेप्ट के तौर पर काम करती है। और यही महिला जब यह भी काम करने लगेगी तो वह देश क्या होगा, देश एक सरप्लस के तौर पर काम करेगी, प्लस प्लस उसका संसाधन विकसित होगा। तो यह केवल यह नहीं है कि धार्मिक रूप से यह पिछड़ापन का कारक माना जाए, आप आर्थिक रूप से भी पिछड़ापन का, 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 का कारक माने माने जाएंगे, आर्थिक पिछड़ेपन का। साथ ही आप सार्वजनिक मंचों पर, सार्वजनिक मंचों पर हमेशा प्रश्न चिन्ह आप पर खड़ा रहेगा, तो क्या आप लोकतांत्रिक मान्यताओं को बढ़ावा देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते, आप सशक्तिकरण को बढ़ावा देना चाहते हैं या नहीं चाहते, यह प्रश्न आपसे लगातार पूछा जाएगा। अवसरों को समान करना चाहेंगे या नहीं चाहेंगे, यह प्रश्न आपसे लगातार पूछा जाएगा। और जब ग्लोबली हम बात करते हैं, ग्लोबली सब देश जो है हमारे देश हैं, वर्ल्ड के सभी देश, ग्लोबली केवल यह कॉन्सेप्ट नहीं मानेंगे कि धार्मिक आधार पर आप किसी का पर, क्या करें, प्रबंधन करें। आप आपके आचरण में वो ज़रूर होनी चाहिए। आप आचरण व्यक्तिगत निजी स्वार्थ जो भी आपका है वो करें, कोई दिक्कत नहीं। पर जब सरकार के स्तर पर, जब हम विश्व के स्तरों पर, अमेरिका विश्व का, अमेरिका लोकतंत्र कितना पुरानी लोकतंत्र है जो अपना दम भरता है, आज तक उसकी महिला राष्ट्रपति नहीं हुई। उसके पीछे अनेकों कारण हो सकते हैं, पर आप इस चीज़ को समझिए, क्या उसको वहाँ के पब्लिक ने, वहाँ के जनता ने यह अवसर दिया कि महिला राष्ट्रपति हमारे यहाँ देश में एक खुले मंच पर आ सके, वो नेतृत्व कर सके, उसके कोई भी हम जस्टिफिकेशन नहीं दे पाएंगे। पर भारत जैसे देशों में जब हम अन्य राष्ट्रों की बात करें तो यहाँ पर लंबी फेयर लिस्ट है जहाँ पर महिलाओं को खड़ा किया गया पहली पंक्ति में, निर्णयकर्ता की पंक्ति में। इसलिए यह इम्पोर्टेंट है। नाम याद यह जरूर रखिएगा आप लोग इसके बारे में, इनका क्या नाम है, ठीक है ना। साथ ही साथ आपको याद, वन सेकेंड, हम्म, चलिए आगे हम बात करेंगे। इसी तरीके से आपको कॉन्सेप्ट को क्लियर करना। नेक्स्ट बात करेंगे वायु प्रदूषण के बारे में। मैंने कल चर्चा किया था, जो वीडियो आज नहीं देखे कल का वीडियो जाके देख लीजिएगा, सारी चीज़ों पर मैंने चर्चा कर रखा। बात यहाँ ये हो रही है, अगर हम कंट्रोल कर लेते हैं वायु प्रदूषण पर तो हमारा एक वर्ष बढ़ जाएगा आपको क्या आयु। ये रिपोर्ट आया, इस रिपोर्ट को एक बार ज़रूर देखिएगा आप लोग, ठीक है ना, इस रिपोर्ट को ज़रूर देखिएगा। कुछ चीज़ें हैं जिसको समझने की आवश्यकता है, अतिरिक्त दबाव की आवश्यकता नहीं है, छात्रों को ये समझने की आवश्यकता है, उससे कहीं ज़्यादा अपने उनके पेरेंट्स को समझने की आवश्यकता है कि आत्महत्या एक समस्या का समाधान मात्र नहीं है, यह आपके उन सपनों को मारने का भी एक जरिया बनता है जो आपके बच्चे ने बचपन से देखा है, आपने अपने बच्चे के जन्म लेने के साथ देखा है। इसलिए इन सारे अवसरों को तलाशने की आवश्यकता है कि हम एक केवल दबाव के कारण किसी की आ, किसी बच्चे ने आत्महत्या कर लिया तो उस स्थिति को कम करने के लिए हम कुछ बेहतर कदम करें। अब यहाँ कुछ आंकड़े हैं, इसको देख लीजिएगा, आंकड़े को आपको समझने की आवश्यकता है। अब है कि इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए अतिरिक्त दबाव करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसके साथ साथ बी प्लान ले सकते हैं। अगर मान लीजिए आप यूपीएससी bpsc की तैयारी कर रहे हैं, आपका सिलेक्शन नहीं होता, जैसे मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो मैंने बी प्लान कर रखा है ना, सी भी प्लान कर रखा है, तो आपको बी प्लान सी प्लान करने की आवश्यकता है कि हम इसके बाद क्या करेंगे। आप एक सही समय का वेट कीजिए, ऐसा नहीं कि एकदम जीवन भर यूपीएससी bpsc या अन्य प्रतियोगिता में जुड़ जाइए कि हमको क्रैक ही कर लेना है, नहीं तो हम कुछ खाना पीना नहीं करेंगे। ऐसा नहीं, एक सही समय पर अपने को लेफ्ट करने की आवश्यकता है इससे कि नहीं अब समय बहुत हो गया, अब मुझे और अपने बी प्लान सी प्लान पर काम करने की आवश्यकता है, क्योंकि दायित्व तो आप पर भी है अपने समाज के प्रति, अपने देश के प्रति, अपने राज्य के प्रति, अपने व्यक्ति, अपने घर के प्रति। इसलिए दायित्वों से भागने की आवश्यकता नहीं है। आपको क्या करना है, आपको सही समय पर आपको चीज़ों को संतुलित करने की आवश्यकता है। इन सब चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। चलिए आगे हम बात करेंगे। चौरासी पैरा खिलाड़ी भाग लेंगे इस बार पैरा ओलंपिक पेरिस में, तो शुरू हो गया है, तो ध्यान रखिएगा। बारह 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 अलग अलग खेलों में चौरासी चौवन आपको चौवन एथलीट दल आपको कुल उन्नीस पदक जीतने की सफलता मिली थी। ये सब बातें पाँच स्वर्ण आठ छः कांस्य पदक थे, पिछली बार की बात हो रही है। अब इस तरीके से ध्यान सत्तरवें पैरा ओलंपिक खेलों का उद्घाटन आपको हो चुका है फ्रांस की राजधानी पेरिस में। अब है चौरासी खिलाड़ी की, जिसमें बावन पुरुष है बत्तीस महिलाएं। तो ये सब पीटी फैक्ट है। पैरा ओलंपिक के भी रिजल्ट आने लगेंगे, रुझान उसके बारे में हम बात करेंगे। अब देखिए वृद्धि दर और अर्थव्यवस्था का सच जानिएगा। यहाँ पर बातें की गई है 2020 से 22 के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था गंभीर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। अगर 2022 की हम बात करें तो देश अंत में देश की अर्थव्यवस्था सुधार आना आवश्यक है। महामारी के बारे में बात की गई है, जहाँ पर अंग्रेजी अक्षर में आकार अर्थव्यवस्था की बात करती है। हम के अक्षर के कल्पना को करें तो दो रेखाएं नजर आती है, एक रेखा ऊपर जाती है, एक रेखा नीचे जाती है, अर्थात समृद्धता की बात हो रही है। एक बहुत बड़ा जा रहा है, एक तो बहुत नीचे जा रहा है। तो इस तरीके से हम जो विकास का कॉन्सेप्ट अपना के रखे हुए हैं, समृद्ध अधिक समृद्ध हो रहा है, गरीब अधिक गरीब हो रहा है कॉन्सेप्ट। तो इसे समझने का हालांकि सरकार कुछ आर्थिक विश्लेषक के के आकार की वृद्धि के विचार खारिज कर दिया और माना कि अर्थव्यवस्था का जो आकार होगा उसका स्वाभाविक वृद्धि होगी, ऐसी बात की जा रही है। सूचकांक में बात की गई 2014 का आईपीपी तेरह पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री प्रतिशत था, जो वित्त वर्ष 2024 में यह बढ़कर कितना हो गया, 5.5 प्रतिशत हो गया। Centre for monitoring Indian economy की बात करें, रिपोर्ट के अनुसार भीषण गर्मी या मानसून के कारण रोजगार के लिहाज से जून 2024 महीना असंगठित क्षेत्रों के लिए अच्छा नहीं था, उसके रोजगार छिन गए। तो आंकड़े कुछ और कहते हैं पर हम बात कुछ और कहते हैं। तो वृद्धि दर अर्थव्यवस्था का सच यही है, दोनों अपोजिट काम करता है। हम अवसर लगाते हैं कि यह अवसर हम सोचते हैं कि इस साल वृद्धि होगी, समृद्धि होगी, पर आंकड़े किसी कारण संगठित असंगठित क्षेत्रों के प्रभावित होते हैं। रोजगार कमी वृद्धि के कारण आय असमानता में भी कमी देखने को मिल रही है। यह सब संगठित क्षेत्रों में रोजगार में ईपीएफ की जारी आंकड़े जो है 4.86 करोड़ क्या है कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफ से जुड़े हुए। अब एसबीआई का रिसर्च इन आंकड़ों को बताया कि दोबारा नौकरी पाने वाले या फिर से ईपीएफ के पंजीकरण कराने वाले की संख्या कितना 2.27, अर्थात हम टू टू पॉइंट फाइव सिक्स के आसपास क्या है पुराने नए लोग हैं, बाकी सब तो वही हैं। अब नेशनल पेंशन सिस्टम एनपीएस द्वारा जारी किए गए आंकड़े में क्या कहा जाता है, 2022-23 में 8.23 लाख नए कर्मचारी थे। नई पेंशन स्कीम में आपको ये चीज़ें दिखाई गई, तो आंकड़े कुछ और दे रहा है। तो यहाँ पर ध्यान रखने, समाधान के लिए हमें समाधान के लिए हमें आंकड़ों से कहीं अधिक आंकड़ों से कहीं अधिक प्रबंधन की आवश्यकता है, नियमन की आवश्यकता है और सरकारी योजनाओं को सरकारी योजनाओं को अवसरों को सृजित करने की आवश्यकता है, जो एक बेहतर लोगों के हाथ में पैसे दे सके, लोगों के हाथ में रोजगार दे सके, लोगों के हाथ में अवसर दे सके। इस चीज़ को समझने की आवश्यकता है। तो इस लेख से आपको इन सब चीज़ें समझ में आएगी। इस लेख को जरूर पढ़िएगा, समझने का प्रयास कीजिएगा। चलिए फिर कल मिलते हैं एक नए न्यूज एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय।